अरे मानाव आप यहां बेटे हो मैं कबसे आपको नीचे डूंड रहा हूँ यार पापा अभी important match लग रहा है प्लीज डिस्टब मत करो अरे हर चीज के कोई सीमा होती है बेटा 24 गंटे क्या match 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 ना पढ़ाई का ध्यान ना खाने का ध्यान ना आने का ध्यान ऐसे थोड़ी होता है पापा प्लीज मैं आपसे हाज जोड के request कर दो मुझे खेलने दीजिए बहुत important match है सुबह आप लेट उठे उठते ही आपने गेम शुरू कर दिया खाना आप लेट खाते हो गेम्स में 24 गंटे बीजी रहते हो ऐसे हर दम नहीं खेला करते मैंने आपको गेम्स के लिए कहा था गर से बाहर जाओ ग्राउंड में गेम खेलो तक कि आपका शुरीर स्वस्त रहे तंदुरूस्त रहे ये 24 गंटे खेलोगे तो दिमाग भी खराब होगा आखे भी खराब होगी समझते क्यूं नहीं हो आप अब आप बड़े हो गए हो थोड़ा धान रखा करो इन बातों का पापा आप भी तो हमारी बात में समझते ये हमारे लिए कितना इंपोर्टेंट रहा आपको क्या पता इंपोर्टेंट होता है स्वस्त श्रीर मैंने आपको कहा था बाहर जाके गेम्स केलो ताकि आपका श्रीर स्वस्त रहे लेकिन आप 20 गंटे गेम्स इस मोबाईल पर खेलते हो क्या होगा आपकी आंखों का कि कुछ समझ नहीं रहे हो आप यह हमारी गलती है जो आपको मोबाईल लाके दिया इतना भी समझा लो इन बच्चों को अब जल्दी आजा नीचे खाना खाले यह गेम खतम करके यह मेरी गलती है लाड त्यार में नोबाईल दिया मुझे क्या पता है इतने बिगड़ जायेगा पपा पापा पापा क्या हुख दिखाए ने दे रहा है कि आग बौत जलन ओरही है धुल्द दुल्द नजरा रहा है पुछ नहीं दिखे रहा गेम्स तो आफ बंद करते नहीं कभी ज्यादा देर मोबाइल देखने से आंखों में दर्द हो गया होगा ठंडे पाणी से धो दो तिन बार और अराम से रेश्ट करो थोड़ी देर सही हो जाएगा पाप बहुत बहुत जादा दर्द हो रहा है पापा आरे चस्मा लगाओ पापा चेश्मे से भी कुछ नहीं दिखाए देरा चस्मा से भी दिखाए देरा लगाओ तो सही है हाथ आप बिलकुल ही दिखाए देरा नेरी साथ से डोक्टर को दिखा ले ना चलिया है पर होस्पिटल चलो झाल झाल ऐसा है प्रकाश जी कि जो बात मैं कहने जा रहा हूँ वो साइद आप सुनना नहीं चाहोगे क्या बात उजद्ध ऐसा है कि आपके बेटे की आंखी 80% खराब हो चुकी है कैसे डूप साब ये तो आपको भी पता है मोबाइल जादत देखने से आंखे खराब हो जाती है गल्ती मेरी है डूप साब लाड़ प्यार में मोबाइल कुछ ज़्यादा ही दे दिया उसको गुराज उसके 80% आंखे डेमेज हो गई क्या होगा मेरे बच्चे देखो अभी भी समय है क्या मेरे बच्चे की आंख ठीक हो सकती है हाँ अगर पर उपर दवाई और रेश्ट ले तो लेकिन क्या वज़र रही डूप साब इतनी ज़्यादा आंखे डेमेज होने की यह तो आपको भी पता है मोबाइल को ज़्यादा नजजीक से देखने से इसकी जो रही लाइट ने आई रेज बंट खतरनाक होती है यह हमारी आंखों को खराब कर देती है हमें मोबाइल का यूज करना चाहिए मिश्यूज को भी नहीं करना चाहिए अगर हम मिश्यूज करेंगे तो फिर हम दुनिया नहीं देख पाएगे हर चीज की एक लिमिट होती है मैंने इसमें कुछ दवाईयं लिख दिया है आप समय पर दवाई दे रेष्ट दे जल्दी इसकी आंके इंप्रूब हो जाएगी थैंकियो रॉप्साँ मैं रेली सॉरी पापा यह आपकी गल्ती नहीं यह मेरी गल्ती थी अगर मैं आपकी बात मान लेता तो शायद मेरी आंखें बची ही होती मैंने दुनिया अपने फोन में ही मान लिया था लेकिन बहार कितनी बड़ी दुनिया है यह मैं भूल गया आप जो बीत गया है वो अब दोर ना आएगा सुना है न आपने अब पस्ताए होत क्या जब चेडियां चुब गई प्लेत जागो तभी सुवेरा अब जो डोक्टर ने कहा है हरे पतों की सबजियां और दवाईयां टाइम से लेनी है मोबाइल से दूर रहना है तो आपके आँखें वापिस सही हो सकती है यह प्रहज आपको करना पड़ेगा तभी यह दुनिया देख पाओगे जी पापा आप खिकर मत करो मैं ऐसे ही करो है जैसे डप्र साब ने बताया अरे अभी तो आप मुझे कह रहे ते कि फोन कम यूज़ करो और आप अप खुद फोन यूज़ कर रहे हो यह तो गलत बात है मैं सोशल मेडिया पर सोशल वर्क कर रहा हूं इसे शेर करके यानि समाज सिवा आज मेरे बच्चे की आँखें बच गए आप लोगों की दुआउं से मैंने चाहता कि आपके बच्चों के भी आँखें खराब हो मोबाइल का यूज़ करें मिश यूज़ ना करें दूर से देखें उतना ही देखें जितनी जरूरत हो शेर करें सब को जागरूप करें जय हिंद जय शिर्राम